गेट के सामने से गर्दी कम करो, पीछे जाओ।
Once I'm done with that shot, I'm done with them.
Action! अरे यार आप साइड में। And cut.
दशकों में कोई एक ऐसी फिल्म आती है जो हमारे दिल और दिमाग को एक साथ छू जाती है। दो हज़ार नौ में आई थी आमिर खान की फिल्म थ्री इडियट्स और अब दो हज़ार तेईस में vikrant massey की twelfth fail. इन दोनों फिल्मों में एक चीज कॉमन है और वो है brilliant man Vidhu Vinod Chopra. Twelfth fail movie को उन्होंने इतनी ऑथेंटिसिटी के साथ बनाया है कि इसे देखने के बाद हर कोई अपने आप से रिलेट कर पा रहा है। तो चलिए देखते हैं इस must watch movie twelfth fail के कुछ बिहाइंड the scenes और जानते हैं कि आखिर कौन-कौन से लोकेशंस पर इस मूवी को शूट किया गया है। साथ ही जानेंगे कि इस फिल्म की ऑथेंटिसिटी को मेंटेन करने के लिए मेकर्स को क्या-क्या करना पड़ा। तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aniket Nikam Creations पर। जैसा कि हम सब जानते हैं कि twelfth fail एक रियल लाइफ स्टोरी है जो कि बेस्ड है Manoj Kumar Sharma पर, जिन्होंने अत्यधिक गरीब परिस्थितियों के बावजूद one of the most difficult exam crack किया और I P S officer बने। इस मूवी की स्टोरी राइटर्स ने अनुराग पाठक जी की लिखी हुई बुक twelfth fail से ली है। Transformation of Vikrant into Manoj. Vikrant Massey ने जिस परफेक्शन के साथ Manoj Kumar Sharma के इस कैरेक्टर को प्ले किया है वो शायद ही कोई और कर पाता। उस रोल के लिए उन्हें काफी मेहनत करनी पड़ी। एक्चुअल शूट शुरू होने से पहले ही डायरेक्टर विधु चोपड़ा vikrant massey और मूवी के कुछ क्रू मेंबर्स के साथ इस गांव में आए थे। ये मध्य प्रदेश का रेहा विलेज है जो कि चंबल एरिया के पास है और यहीं पर इस मूवी के सारे गांव वाले सीन्स शूट हुए थे। मनोज का ये गांव वाला लुक जो हमें इतना परफेक्ट दिखता है, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसके लिए विक्रांत ने किसी भी तरह का मेकअप नहीं किया था। वो हर रोज घंटों सिर्फ बनियान पहनकर धूप में बैठा करते थे और इसी तरीके से उन्होंने नेचुरली खुद को टैन कर लिया था, just to achieve that perfect look.
अरे क्या बात है। Morning sir. Morning sir. Tan भी चला गया। Don't excellent.
लेकिन ज्यादा धूप की वजह से उनकी स्किन इतनी ज्यादा टैन हो गई थी कि वो जली हुई लग रही थी और ये कुछ सीन्स में एविडेंट भी है। फॉर एग्जाम्पल ये वाला सीन जहां मनोज की दादी अपनी जमा पूंजी उसे सौंपती है ये कहकर,
खर्चे की चिंता मत करियो, अब बड़ा पुलिस अफसर बनकर ही लौटियो।
एंड then ये वाला सीन मेंस एग्जाम में फेल होने के बाद जब मनोज श्रद्धा के घर मसूरी जाते हैं, उस सीन में भी उनकी बर्न्ड स्किन हमें क्लियरली दिखती है। इसे वो लोग मेकअप से कवर डेफिनेटली कर सकते थे, लेकिन विक्रांत ने कहा कि इसे एज it is रहने देते हैं क्योंकि उस सीन में मनोज लो और अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे थे because of his failure in the exam, और विक्रांत भी उस वक्त बर्न्ड स्किन की वजह से कुछ वैसा ही फील कर रहे थे। इस तरह वो अपनी परफॉर्मेंस को और एनहांस कर पा रहे थे।
By the way, अगर मेकर्स चाहते तो पोस्ट प्रोडक्शन यानी कि एडिटिंग के वक्त भी स्किन को क्लियर और लाइटन कर सकते थे, but they had decided to keep it natural. Madhya Pradesh के उस रेहा गांव में शूट हुए सीन्स के ये रहे कुछ बिहाइंड the scenes clip, जिसमें बारहवीं क्लास में पास होने के लिए मनोज पर्चियां बना रहा होता है। देखिए डी ओ पी ने कैसे उसे अपर एंगल से शूट किया था और तब इतना भारी वजन का कैमरा उन्होंने अपनी कमर से बांधा हुआ था। Making of cheating scene. ये जो चीटिंग वाला सीन है, इसे शूट करते वक्त डायरेक्टर विधु विनोद चोपड़ा जी को काफी तकलीफ हुई थी, क्योंकि इस लोकेशन के साथ साथ हमें इसमें दिख रहे सभी स्टूडेंट्स रियल हैं। जूनियर आर्टिस्ट को पता होता है कि शूटिंग के टाइम कैसे बिहेव करना है और भीड़ वाले सीन्स में उनकी नज़र कैमरे की तरफ होनी चाहिए कि नहीं, लेकिन इन स्टूडेंट्स को बार बार बताने के बावजूद भी वो वही गलती दोहरा रहे थे और फाइनली जैसे तैसे उन्हें कसम देकर डायरेक्टर साहब ने उनसे ये एग्जाम वाला सीन शूट करवाया था।
कैमरे में नहीं देखो। And cut, one more. कलाकारी दिखा रहे हैं लेकिन कैमरे में मत देखो। ए कैमरे में देखो। कट। सारे लोग बोलो, कसम खाओ पहले सब लोग इधर ऐसा हाथ रख के। कैसे कसम खाते हो तुम लोग? इधर रख के बोलो, मैं कसम खाता हूँ हाँ कि मैं कैमरे में नहीं देखूंगा। हाँ बिल्कुल, चलो। And cut. I think we got it. Playback. सब लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, बहुत अच्छा हंसे तुम लोग। Excellent, thank you, very good job.
Mastering a jugaad driving.
अरे टोटल इसमें चारों रिवर्स।
ये जो सवारी थी उसे गांव वाले लोग जुगाड़ कहते हैं, क्योंकि इसे किसी कंपनी में नहीं बल्कि गांव के किसी बुद्धिमान आदमी ने लिमिटेड रिसोर्सेज से जुगाड़ करके बनाया होता है। इन जुगाड़ू चीजों को चलाना भी उतना ही मुश्किल होता है जितना इसका इनोवेशन। घर के खर्चे निकालने के लिए मनोज और उसका भाई इस जुगाड़ को चलाते हैं। इन कुछ सीन्स के लिए मनोज के भाई का रोल प्ले कर रहे एक्टर राहुल कुमार ने स्पेसिफिकली ये जुगाड़ चलाना सीखा था और तब जाके इसके कुछ सीन्स उसी एम पी के गांव रेहा में शूट किए थे।
पहले दिन तो मुझे बहुत तंग किया इस अफलातून ने, लेकिन हाँ धीरे धीरे पकड़ में आई।
Making a setup at Mukherjee Nagar. जब मनोज अपने नए नवेले दोस्त पांडे के साथ I P S बनने दिल्ली आता है, तब वो वहां लगे हुए सब कोचिंग के एडवर्टाइजमेंट्स वाले ढेर सारे बैनर्स और पोस्टर्स देखता है। उसी के साथ वो मुखर्जी नगर की भीड़ भी देखता है और अपने दोस्त से कहता है,
इतने सारे स्टूडेंट है भैया, कैसे हो पाएगा?
वेल, ये सब जो बैनर्स वहां लगे हुए हैं वो मूवी के प्रोडक्शन डिजाइनर टीम की ही बनाई हुई है। इस सीन को दिल्ली के मुखर्जी नगर में ही शूट किया गया था, जिसे यू पी एस सी एस्पिरेंट्स का हब भी कहा जाता है।
This whole thing is a set. I mean, this is like Everything done by us, crazy.
Number five, making it rain on a sunny day. ये सीन तो आपको जरूर याद होगा। श्रद्धा की इस कोचिंग क्लास में मनोज से मुलाकात होने के बाद कुछ दिनों बाद वो उसे ढूंढते हुए विद्या वाचनालय आती है। यहाँ इस सीन की रिक्वायरमेंट थी बारिश का मौसम, मगर शूटिंग के दिनों में यहाँ तेज धूप पड़ रही थी। इस सीन के लिए टीम ने दो रेन मशीन्स का यूज किया था और जब श्रद्धा इस लाइब्रेरी में एंटर हो रही थी तब हम देख सकते हैं कि उस सीन को कैसे शूट किया जा रहा है। Number six, Medha sang a song in reality. इस ट्रूथ एंड डेयर सीन में जब श्रद्धा पर गाना गाने का डेयर आता है, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि यह आवाज़ ना श्रेया घोषाल की है ना किसी और प्लेबैक सिंगर की, बल्कि इसे खुद multi talented actress Medha Shankar ने ही गाया है और वो भी ऑन लाइव लोकेशन। इससे हम समझ सकते हैं कि ये मूवी कितनी ऑथेंटिसिटी के साथ बनाई गई है। जब कास्ट एंड क्रू में से कोई भी कोई अच्छा काम करता था तो डायरेक्टर विधु उसे बीस रुपए एज ए रिवॉर्ड देते थे, as a mark of good job that somebody had done. जब इस पर्टिकुलर सीन का शूट खत्म हुआ तो विधु जी ने मेधा को सौ रुपए दिए थे, which was five times of his regular reward. Indeed it was worth it, क्योंकि सच में यहाँ पे मेधा जी की परफॉर्मेंस हार्ट स्टीलिंग थी।
Hundred rupees. When I give hundred rupees, you know how nice it is.
ये सीन दिल्ली के दिल्ली हाट इस रियल लोकेशन पर शूट हुआ था। इस सीन को अगर आपने गौर से देखा हो तो आपको रियल कपल मनोज कुमार शर्मा और Shraddha Joshi भी यहाँ पीछे बैठे हुए दिखाई देंगे। इन दोनों को बैकग्राउंड में आउट ऑफ फोकस ही क्यों ना हो, लेकिन इस मूवी का हिस्सा बनाना था और ये आइडिया डायरेक्टर विधु जी का ही था। इस सॉन्ग को फिर बाद में मेधा जी की आवाज में एज अ फिल्म वर्जन भी रिकॉर्ड किया गया था। Number seven, Rajni's transformation. Film के सभी कैरेक्टर्स की स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग एजिंग की जा रही थी और उनके लुक चेंज किए जा रहे थे, लेकिन जब मनोज की छोटी बहन रजनी की बात आई तो उसे छोटा बड़ा कैसे दिखाया जाए, ये चैलेंज मेकर्स के सामने था। इसकी तो कोई छोटी बहन भी नहीं थी जिसे वो छोटी रजनी दिखाते, लेकिन हाँ, इसका एक छोटा भाई जरूर था, तो उन्होंने उस पर ही एक्सपेरिमेंट किया और उस लड़के को ही छोटी रजनी बनाकर शूट किया। और क्योंकि वो दोनों भाई बहन थे, उनके फेस कट्स अच्छे से मैच हो रहे थे और कुछ इस तरह उन्होंने रजनी के कैरेक्टर में ऑथेंटिसिटी मेंटेन की थी। Number eight, special appearance of doctor Vikas Divya Kirti. हम सब इससे वाकिफ हैं कि twelfth fail में दृष्टि आई ए एस के founder and coach Vikas sir का स्पेशल अपीयरेंस है। डायरेक्टर ने एक्शन बोलते ही विकास सर की क्लासरूम में एंट्री हो जाती है। सर आगे जाकर स्टूडेंट्स को सिविल सर्वेंट का महत्व समझाते हैं।
And action! आइए Vikas sir, very good, walk fast.
बैठिए बैठिए। आई ए एस बनना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि जिस कुर्सी पर आप बैठेंगे ना, उससे आपकी इज्जत ना हो, बल्कि आपसे उस कुर्सी की इज्जत बढ़े। और फिर एक दिन आएगा जब आप मुझसे मिलने आएंगे, आप नहीं मैं खड़ा होऊंगा उस वक्त।
जब ये शॉट फाइनलाइज हुआ तो डायरेक्टर विधु जी ने विकास सर को गले लगाया और उन्होंने इसके बारे में क्या कहा सुनिए।
I've been making movies for fifty years now, uh, but this is the one of the best, best crowd scenes I've handled. I am so worried about the looks, and none of you look at the camera. So hats off to you, literally.
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मूवी के कुछ सीन्स और डायलॉग्स विकास सर ने खुद ही लिखे हैं, खास करके ये लास्ट वाला इंटरव्यू वाला सीन। वेल twelfth fail को पहले राजकुमार ईरानी डायरेक्ट करने वाले थे, लेकिन इसे लिखते लिखते विधु जी इन कैरेक्टर्स से कुछ इस तरह अटैच हुए कि उन्होंने इसे खुद ही डायरेक्ट करने का फैसला किया। यूजुअली विधु विनोद चोपड़ा अपने फ्रेंड्स राजकुमार ईरानी और अभिजात जोशी के साथ कोलैबोरेट करके लिखते हैं, लेकिन उस टाइम पीरियड में वो दोनों डंकी पर काम करने में बिजी थे। काश राजकुमार ईरानी डंकी की बजाय twelfth fail को डायरेक्ट करते, उनकी डंकी ने तोड़ी हुई ब्लॉकबस्टर की स्ट्रीक टूटने से तो बच जाती। Shooting at U P S C headquarter. Climax में जब यू पी एस सी के प्रीलिम्स और मेंस को क्वालिफाई करने के बाद मनोज को जो इंटरव्यू कॉल आता है, तब मनोज के साथ श्रद्धा उसे यू पी एस सी हाउस तक छोड़ने आती है। यहाँ गेट के बाहर जितने भी सीन्स हैं, इन्हें रियल लोकेशन दिल्ली के धौलपुर हाउस पर ही शूट किया गया है। ये वही जगह है जहाँ पर यू पी एस सी के इंटरव्यूज लिए जाते हैं और यहाँ पर मूवी को शूट करने के लिए मेकर्स को स्पेशल परमिशन लेनी पड़ी थी। लेकिन उसके बाद के जितने भी अंदर वाले सीन्स हैं, उन्हें वहाँ शूट के लिए परमिशन नहीं मिली और इसी के कारण उन्होंने ये सारे सीन्स इसी हाउस के रेप्लिका में शूट किए थे। ये एग्जैक्ट रेप्लिका न्यू दिल्ली में रिकंस्ट्रक्ट किया गया था। Making of the song restart. Bollywood में जो पहले कभी ना बना हो, कुछ ऐसा anthem song director Vidhu ji को इस twelfth fail movie के लिए बनाना था, जैसे कि कोई कमरे में गा रहा हो, थोड़ा सुरीला और थोड़ा बेसुरा, थोड़ा आगे थोड़ा पीछे। तो शांतनु मोइत्रा ने इस रीस्टार्ट सॉन्ग को कंपोज किया था और देखिए इसे कैसे रिकॉर्ड किया जा रहा है। विधु जी ने इसे उनके असिस्टेंट डायरेक्टर्स से रिकॉर्ड करवाया था, क्योंकि उनका कहना था कि ये लोगों का गाना है तो लोगों को ही गाना। Detailing in the shots. Twelfth Fail को कम्प्लीटली ऑथेंटिक बनाती है इस पर की गई डिटेलिंग। तो चलिए बात करते हैं इस मूवी के कुछ डिटेल्ड सीन्स की। सबसे बेस्ट चीज ये थी कि मनोज कुमार शर्मा और श्रद्धा जोशी, इन दोनों के भी रियल लाइफ के नेम्स मूवी में भी एज it is रखे गए थे। मनोज गरीब घर से बिलोंग करता है तो उसके सभी सॉन्ग्स हमें क्लासिकल बैकग्राउंड म्यूजिक के ही सुनने को मिलते हैं।
दो पैसा।
और श्रद्धा के सोलो सॉन्ग्स पर मॉडर्न म्यूजिक का लहजा है।
तुम नजर से बोलो ना।
लेकिन जब वो दोनों साथ में आ जाते हैं तब इन दोनों क्लासिकल और मॉडर्न म्यूजिक को ब्यूटीफुली कंबाइन करके प्रेजेंट किया गया है।
अब जाओ, पलट दो दुनिया। Will you marry me, Manoj?
Shraddha deputy collector बनने के बाद जब मनोज के इंटरव्यू के दिन दिल्ली आती है, जिस व्हाइट एम्बेसडर कार में वो दोनों यू पी एस सी के लिए ट्रैवल करते हैं, उस कार के नंबर प्लेट की शुरुआत यू ए यानी कि तब के उत्तरांचल और आज के उत्तराखंड को रिप्रेजेंट करती है। Twelfth Fail के ऑलमोस्ट सभी सीन्स रियल लोकेशन पर ही शूट हुए हैं। हालांकि गांव वाले सभी सीन्स को डायरेक्टर और team easily Mumbai film city में शूट कर सकते थे, but they decided to shoot it in the real village of Reha just to be a lot more authentic. ये पहली ऐसी फिल्म है जो रियल मुखर्जी नगर और राजेंद्र नगर में शूट हुई है, और वो भी रियल यू पी एस सी students के बीच।
मुखर्जी नगर में हर हिंदी मीडियम का वो बच्चा था जो अपने गांव में ये बोल के आया था कि मुझे कुछ करके दिखाना है। उनमें से मैं भी एक था।
इस मूवी का हर एक सीन डिटेल्ड है, जिन्हें डायरेक्टर और उनकी टीम ने काफी मेहनत और ध्यान से बनाया है।
हार नहीं मानूंगा, twelfth fail restart based on a true story inspired by a million true stories. इसका माने क्या है? हजारों कहानियों से प्रेरित है। तो हजारों कहानियां किन की कहानियां हैं? वो आपकी कहानी है। और वो पोस्टर में आप ढूंढते रहिएगा कि हीरो कहाँ है, वो आपको नजर नहीं आएगा। एक्चुअली इसमें अगर हम स्पॉट the hero contest करें तो बहुत इंटरेस्टिंग होगा, आपको पता ही नहीं लगेगा कि है कहाँ। यही मैं कहना चाह रहा हूं। इसमें तो एरो लगाया है हमने आपके लिए कि आप ढूंढ लें कि हीरो कहाँ है। ये होते हैं रियल हीरो। हजारों में से एक मनोज है, जैसे हजारों लोगों, लाखों लोगों में आप एक हैं। कई लोगों ने कहा कि इस फिल्म का हीरो जो गौरी भैया है, कोई कहता पांडे है, कोई कहता मनोज है, कई कहते श्रद्धा है। तो जब आप ये फिल्म देखें तो हमको जरूर बताइएगा कि आपकी नजरों में इस फिल्म का सही हीरो कौन है। मैं भी हो सकता हूं, अगर आपको लगता है मैं हूं तो वो भी बता दीजिए।
Twelfth Fail twenty seventh October two thousand twenty three को थिएटर्स में रिलीज हुई थी। रिलीज पर क्रिटिक्स ने तो इसे अच्छा रिस्पॉन्स दिया ही था, लेकिन पब्लिक ने भी इसके तारीफों के पुल बांध दिए थे। यही नहीं बल्कि कमल हासन सर ने भी twelfth Fail देखने के बाद तारीफ भी की थी।
Namaste. I'm uh, talking from the N F D C Theatre in Chennai, where I saw twelfth Fail by Mister Vidhu Vinod Chopra. He's a friend of mine. Uh, these are occasions when you feel proud to say that you're somebody's friend. It's not an ambitious film, but it's a film about ambition. And to craft such a film and make it work, that is ambitious. And he has embarked upon it. I'm very happy I saw the film.
M- Most of them uh, who saw the film I spoke to had only one thing to say. Long time since we saw a good film like this. I would like to second that motion. Thank you, Vinod Chopra, for making a film like this. It brings back hope in filmmakers like me to confidently go ahead and do what you love most.
अगर आप भी twelfth fail देख चुके हैं तो कैसी लगी आपको विक्रांत, मेधा और बाकी एक्टर्स की परफॉर्मेंस? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
के रहा तेरे रिजल्ट का?
I P S.
इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।